Hello guys, one month growth armpit waxing. आज मैं आपसे यही वीडियो शो करने जा रही हूँ। यह मेरे क्लाइंट की एक मंथ की ग्रोथ है। Armpit के साथ मैं Hand waxing की पूरी फुल वीडियो आपके सामने शो करूँगी। यहाँ मैंने रोल ऑन वैक्स जो हनी वैक्स है वो अपने क्लाइंट की armpit पर यूज़ किया है और armpit की जो हेयर है टू डायरेक्शन में है, एक राइट से लेफ़्ट की ओर जा रही है और एक अप से डाउन की ओर जा रही है। तो मैंने टू सेक्शन में अलग अलग हनी वैक्स जो रोलन वैक्स है वो अप्लाई की है, स्ट्रिप ली है, उसे अच्छी तरह से प्रेस किया है, स्किन को स्ट्रेच किया है और उसे हमने ऑपोजिट डायरेक्शन में निकाल दिया है। और स्किन को अच्छी तरह स्ट्रेच करने के बाद उसे हमें प्रेस किया है ताकि थोड़ा सा रिलीफ मिले, थोड़ा सा आराम मिले, ताकि जितनी भी हमें थोड़ी सी पेन देती है वो उसमें हमें बहुत फ़र्क महसूस हो, ज़्यादा पेन ना हो। तो इससे क्या होता है, हमारा ब्लड सर्कुलेशन एकदम जो भागने लगता है वो डाउन हो जाता है जब हम स्किन को प्रेस करते हैं। तो इस प्रोसेस मैंने उसके बाद क्या करना है कि वैक्स ऑयल होता है, जो वैक्स लोशन होता है उसे अच्छी तरह से अप्लाई कर देना है और हमारी armpit की जो वैक्स है वो डन हो जाएगी। तो इसी तरह हमने अपने हैंड की, जो मेरे यहाँ क्लाइंट की वन मंथ की पूरी फुल ग्रोथ है हैंड की, तो उसी को मैं आज उस आ, इस armpit के साथ क्लीन पूरी करूँगी हैंड को, जो वन मंथ की पूरी फुल ग्रोथ है। तो इसी तरह हमने सबसे पहले पाउडर की एप्लीकेशन करनी है। मैं armpit से ही स्टार्ट कर रही हूँ। तो अच्छी तरह से पाउडर की एप्लीकेशन करने के बाद मैंने रोल ऑन वैक्स डिप्लिएटर जो है वो अपने क्लाइंट की जो हाफ आर्म है उस पर अप्लाई किया है, स्ट्रिप ली है और उससे अच्छी तरह से प्रेस करके अपोजिट डायरेक्शन में निकालना शुरू किया है। इससे क्या है कि एक तो पूरे के पूरे हेयर निकल जाते हैं, ऊपर से डेड स्किन जो इतनी ज़्यादा टैनिंग हुई होती है हमारे आर्म पर वो सारी की सारी वैक्स से बाहर आ जाती। हमें इसी तरह साथ साथ हमें अपनी स्किन को अच्छी तरह से प्रेस करना है ताकि हमें जो वो स्ट्रिप को निकालते वक्त पेन होता है वो ना हो। इसी तरह हमने अब अपनी हाफ हैंड को और एल्बो तक जितनी भी हमारा जो पोर्शन है हैंड का, हमने वहाँ पर वैक्स अच्छी तरह से रोलर से अप्लाई करनी है। स्किन को अच्छी तरह से स्ट्रेच करके हमने धीरे धीरे वन बाय वन जितनी भी वैक्स जो हाँ जहाँ हमें नज़र आ रही है वो सभी हमने निकाल देनी है। तो ये प्रोसेस बहुत ही इजी है, इजी वे से है करने के लिए और इसमें पेन भी इतनी ज़्यादा नहीं होती है, बहुत कम होती है क्योंकि एक बार ही पूरी की पूरी वैक्स लग जाती है और उसे करना बहुत इजी होता है। तो जितनी भी हमारी ग्रोथ होती है, बस हमें इतना ध्यान देना है कि हमें बालों के अकॉर्डिंगली, बालों के डायरेक्शन के अकॉर्डिंगली हर काम करना है। प्लीज़ गाय तो आप मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि आपने अगली कौन सी वीडियो देखनी है, आप कौन सी अगली वीडियो देखना चाहते हो। क्योंकि ये जो मैंने जितनी भी मैंने अपने इस चैनल में वीडियो बनाई है, मैंने सभी की सभी बच्चों के लिए नहीं बनाई है और ये बच्चों के लिए भी है भी नहीं है, ये सिर्फ बड़े ही देख सकते हैं जिन्होंने जिन्हें घर में काम करना है। अगर नहीं भी पता लगता कि कैसे करना है तो वो वीडियो वॉच करे और वो इजीली काम कर सकते हैं कि वैक्स कैसे करनी है, कैसे की जाती है और इसके क्या बेनिफिट है, इसके क्या बेनिफिट नहीं है। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट यही है कि जो हम वैक्स से स्किन को हम क्लीन करते हैं, इससे पूरी की पूरी डेड स्किन टैनिंग बाहर आ जाती है। हमारी जो बाजू में एक एक जो ब्लैकनेस होती है वो पूरी की पूरी बाहर निकल जाती है और हमें इतनी अपनी बाजू में नीट एंड क्लीन नज़र आती है, जैसे कि हमारी स्किन फिर से ए, खिल उठी है, झूम उठी है, नाच उठी है कि वो बोल रही है कि हाँ स्किन हो तो ऐसी हो। तो अगर हम वहीं पर शेव यूज़ करें, रेज़र यूज़ करें और कोई भी हेयर रिमूवर यूज़ करें तो उससे हमारी स्किन डैमेज होती है, बाल हार्ड आते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स का हमें फेस करना पड़ता है। आफ्टर वैक्स के बाद अगर हमारे फोलिक हमें अगर ज़्यादा प्रॉब्लम दे रहे हैं तो इसके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिट वाली बात यही है कि हमें हर फिफ्टीन डेज़ में अपनी बॉडी को एक्सफोलिएट करना है, स्क्रब करना है अच्छी तरह से, जिससे कि हमारी स्ट्रॉबेरी लेग हो, पोर बंद है, इनग्रोन हेयर है, इससे पूरी की पूरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। इसी तरह मैंने अब अपने क्लाइंट की जो हैंड की वैक्स है वो उसे भी ऑलमोस्ट डन कर दिया, अच्छी तरह हैंड पर वैक्स लगाई है और उसे स्ट्रिप के हेल्प से उसे अपोजिट डायरेक्शन में सारी की सारी निकाल दी है और जो आर्म है कितनी नीट एंड क्लीन हो गई है। तो होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। पता नहीं, मैंने जस्ट अपने फ़ोन को अपग्रेड किया था, अपग्रेड करने के बाद मेरे सारे व्यूज़ डाउन चले गए, जितनी वीडियो मेरी चल रही थी सारी की सारी कम हो गई हैं। तो प्लीज़ मेरा आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आपको अगली नेक्स्ट वीडियो कौन सी देखनी है वो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, तो मैं उसी के रिलेटेड आपको वीडियो अपलोड करूंगी, दिखाऊंगी। अगर आपको उसमें से कुछ भी ठीक ना लगे तो मुझे प्लीज़ बता देना। तो ये आफ्टर की वीडियो है।
Thank you so much. अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।